मेहनत वो चाबी है जिससे भविष्य के बंद पड़े दरवाजे भी खुल जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ashutosh और आपके अपने चैनल Stellar Farming पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो मछली पालन से संबंधित रहने वाली है और आज हम पहुंच गए हैं बिहार के मोतिहारी ज़िले में। यहाँ एक किसान है जो लगभग 25 वर्षों से मछली पालन के व्यवसाय से जुड़े हुए हैं और काफ़ी अच्छे से इस काम को वो संचालित कर रहे हैं। मछली पालन के बारे में दोस्तों एक चीज़ बता दूं कि आज भी बिहार जैसे प्रदेश जो है वो आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों पर मछली के उत्पादन पर निर्भर रहता है। तो आज एक अच्छा करियर जो है लोग मछली पालन में बना सकते हैं, बशर्ते इसकी तकनीकी जानकारी और इसका अनुभव उनके पास हो तब। मछली पालन आने वाले समय समय में एक बेहतर भविष्य के रूप में उभर सकता है अगर सही तरीके से सही जानकारी के साथ मछली पालन किया जाए तब। लगभग 18 एकड़ का यहाँ जल क्षेत्र है जिसमें ये विगत 25 वर्षों से मछली पालन का काम कर रहे हैं। साथ में हैचरी भी सर का है। तमाम तरह की जानकारी अभी मछली पालन से संबंधित अभी आप सबको देने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव आप सभी के लिए होने वाली है, वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो आइए दोस्तों, देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सर, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है।
आपका भी हमारे हैचरी पर स्वागत है।
सर, अपना नाम और यहाँ का पूरा पता जो है हमारे व्यूअर्स को बता दीजिए।
मेरा नाम कमल किशोर प्रसाद है। हैचरी साहू फिश हैचरी के नाम से प्रसिद्ध है। हाँ, इस गांव का नाम रामपुर गुलरिया है। छावड़ा दानों से दो किलोमीटर दक्षिण पड़ता है। मोतिहारी वाला रोडे में है जी।
ये फार्म। ए, सर, लगभग कितने दिनों से मछली पालन के व्यवसाय से जुड़े हुए हैं?
लगभग पच्चीस बरस से हम इसमें जुड़े हुए हैं जी।
लगभग 25 वर्ष हो गए। काफ़ी अनुभव आपके पास होगा। सबसे पहले ये बताइए कि मछली में जैसे एक होता है IMC और दूसरा होता है कैटफिश, तो सबसे पहले हम अपने दर्शकों के सहूलियत के हिसाब से पूछते हैं कि इतने वर्षों का आपके पास अनुभव है, तो जो भी नए मत्स्य पालक अभी आते हैं या करने की जिनको योजना है, तो उनको किस कैटेगरी के साथ मछली पालन की शुरुआत करनी चाहिए?
हम लोग तो यहाँ से अब शुरू किया IMC मछली का ही, जैसे रोहू हो गया, कतला हो गया, नैनी हो गया, कॉमन कार्प, सिल्वर कार्प, ये सब ग्रास कार्प मछली है।
जी,
ये अच्छा व्यवसाय में ये हम लोग के यहाँ डेवलप करता है, ज़्यादा फायदामंद है।
ज़्यादा फायदेमंद है। मछली पालन में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होता है तालाब, तो तालाब जो है वो कैसे, उसका निर्माण कैसे करवाना चाहिए उसके बारे में बताइए।
तालाब देखिए, छोटा किसान जो नया किसान है शुरू करना चाहता है तो कम से कम एक एकड़ से शुरू करें।
जी जी। हम्म।
उसके गहराई तो कम से कम एक डेढ़ मीटर से ज़्यादा नहीं रखें हाँ, बांध अपना अच्छा से रखें, जहाँ बाढ़ एरिया है वहाँ अथी नहीं है, नुकसान तो ज़्यादा बाढ़ से होता है।
जी जी।
जी, और उसमें वो मछली पालन करे अच्छा फ़ायदा होगा।
हाँ सर, कहते हैं कि तालाब जो निर्माण होता है तो उसमें पहले उसका उसका जो खुदाई होता है, उसके बाद फिर उसमें गोबर वगैरह डालना होता है, ऐसे जो निर्माण उसका तैयार करना पड़ता है, तो कैसे विधिवत क्या है वो हमारे दर्शकों को बताइए।
वो सब तालाब तैयार करके उसमें गोबर दे दीजिए, उसको जुतवा उतवा दीजिए, उसके बाद उसमें चूना अनिवार्य हो जाता है।
कितने दिनों के बाद चूना डालना होता है?
ऊपर शुरू में उसका चूना डालकर तब पानी छोड़िए।
हाँ हाँ।
हाँ, तब उसके बाद उसमें सीड ले आकर रखिए।
और जैसे पानी में क्या होता है कि पानी के बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, पीएच, अमोनिया वगैरह, तो उसका भी खास ख्याल रखना होता है, उसके बारे में बताइए।
उसके पीएच कम से कम सात अथी पीएच रहना चाहिए उसका। जी, सात से साढ़े सात तक ले रहता है, ठीक रहता है, उससे कम होता है तो मछली को थोड़ा दिक्कत होता है।
जी।
इसलिए समय समय पर भी चूना का भी इस्तेमाल करते रहना चाहिए। हाँ, ज़रूरत पड़े तो उसका पीएच भी चेक कराना चाहिए।
अमोनिया वगैरह।
जी हाँ, उसके लिए है दवाई डाला जा सकता है।
जी, उसको कंट्रोल किया जा सकता है।
जी, उसको कंट्रोल किया जा सकता
सर, जैसे अब बात करते हैं कि आंध्र प्रदेश में कहा जाता है कि साल में तीन Culture निकाल लेते हैं और बिहार में एक भी Culture लोग नहीं कर पाते हैं जानकारी के अभाव में। तो एक होता है कि जैसे वहाँ आंध्र प्रदेश वगैरह में है कि लोग अलग नर्सरी बना के रखते हैं, फिर जो 18 महीने के जो बच्चे हो गए उसके बाद वो उसको तालाब में डालते हैं और ऐसे करके ये होता है। तो ये पूरा जो प्रोसेस है वो हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, आंध्र प्रदेश में है ना, वहाँ जो स्पॉन किसान ले जाकर रखता है उसको कम से कम बारह महीना नर्सरी में रखता है, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो, पुराना बच्चा हो जाता है, उसके बाद ही वो तालाब में रखता है। जो मछली तीन चार महीने में वो अपना साइज़ पकड़ लेती है, किलो साइज़ हो जाती है।
हम्म, हम्म।
इस तरह से वहाँ ज़्यादा फ़ायदा होता है। वहाँ की कुछ मौसम जो है उसके अनुकूल है, हमारे बिहार से थोड़ा अच्छा अनुकूल है। सालों भर वहाँ ठंडी बहुत कम पड़ती है, इसलिए वहाँ मछली का डेवलप सालों भर लोग कर लेता है।
जी। और लोग कहते हैं कि जो वरीय वैज्ञानिक वगैरह हैं तो वो कहते हैं कि 18 महीने के बाद ही मछली का ग्रोथ तेज़ी से होता है।
जी ना, ऐसे साल भर के बाद से ग्रोथ शुरू कर देता है।
एक वर्ष के बाद से।
जी, एक वर्ष के बाद से वो अच्छा ग्रोथ में आता है। जितने भी आंध्रा का मछली आते हैं वो साल भर का बच्चा ही रखता है लोग, उसके बाद चार महीना पाँच महीना पर वो साइज़ पकड़ लेता है, लोग निकालना शुरू कर देते हैं।
जी।
साल में दो बार तीन बार आराम से वो लोग निकाल लेते हैं।
Culture कर लेते हैं।
जी।
सर, अगर मान लीजिए कि कोई भी किसान है जो मान लीजिए शुरुआत कर रहे हैं, लगभग एक आपने बताया कि 1 एकड़ से शुरुआत करना चाहिए, तो कोई करता है तो मान लीजिए कि सीड जो डालता है तो लगभग 1 किलो साइज जो रोहू कतला का है कितने दिनों में आ जाएगा?
दो साल में, दो साल में हो जाएगा, किलो डेढ़ किलो का साइज़ दो साल में हो जाएगा।
लगभग दो साल में।
जी।
तो अगर मान लीजिए चाहे कि हम छः महीने का Culture करें, साल में दो बार Culture करें, तो उसके लिए क्या करना होगा?
उसके लिए पुराना बच्चा रखना पड़ेगा, साल भर का बच्चा रखना पड़ेगा तो जल्दी डेवलप करेगा।
लगभग कितने दिनों का? अभी सर कितना टोटल जो जल क्षेत्र आपके पास कितना है?
जल क्षेत्र है यहाँ तो पाँच एकड़ में है, जिसमें नर्सरी वर्सरी के काम होता है।
जी जी।
और यहाँ से बगल में दो तीन किलोमीटर अलग है तो तेरह एकड़ है, जिसमें मछली का पालन होता है। तो हम लोग उसमें साल में चार बार मछली उसमें से मारते हैं, हर तीन चार बार, तीन तीन महीना पर मछली उसमें मरता है।
वो एक साल में चार बार? जी जी। जी, वो कैसे सर?
वहीं बच्चा, पुराना बच्चा हम लोग रखते हैं और तीन महीना पर, हर तीन महीना पर उसमें मछली मारता है।
हाँ हाँ। उसका हार्वेस्टिंग करते हैं।
जी।
मतलब कहने का मतलब कि जितना पुराना बच्चा डाले तो उसका ग्रोथ उतना ही तेज़ी से होगा।
उतना ही तेज़ी से होता है, कुछ खुराक पर भी निर्भर करता है।
जी।
हाँ, उसमें खुराक पर भी देना पड़ता है उसको साल भर।
हाँ। अब खुराक से एक चीज़ और ध्यान में आया बात की, जैसे आज मार, मार्केट में जो फीड है बहुत महंगा हो गया है और कि जो अगर मार्क कॉमर्शियल फीड पे डिपेंडेंट रहते हैं तो उतना फ़ायदा नहीं होता है। तो इसके लिए हमारे दर्शकों को बताइए कि जैसे होममेड खाना जो है वो कैसे मछली का तैयार करें।
उसमें जैसे राइस ब्रांड है, सरसों का खली है, उसके अलावा गोबर भी दिया जा सकता है, रासायनिक खाद वगैरह है, सुपर फास्फेट है, यूरिया है, ये भी मिलाकर हम लोग देते हैं, उससे अच्छा बेनिफिट होता है, मछली तैयार जल्दी होता है।
हम्म, हम्म, जी। इतने दिनों का सर अब लगभग 25 वर्षों का आपके पास अनुभव है, तो उस आधार पे मछली पालन व्यवसाय कैसा है वो बताइए।
मछली पर बहुत अच्छा व्यवसाय है। हाँ, हर तीन महीना में अगर हमको आमदनी होता है ज़मीन से, उतना हम उपजा कर नहीं कर सकते हैं। जितना हमको बेनिफिट मछली से हो जाता है उतना किसी भी उपजा से हमको नहीं हो जाता है, नहीं उसको ढंग से करे तब।
जी। ढंग से करे तब।
जी।
अपने दर्शकों के सहूलियत के हिसाब से हम पूछें सर आपसे कि अगर एक एकड़ में कोई किसान अगर मछली पालन का काम करता है तो लगभग वर्ष में कितना मुनाफा वो कमा सकता है?
वो एक एकड़ में अगर चाहे तो किसान डेढ़ लाख से दो लाख रुपया सालाना आराम से कमा सकता है।
आराम से कमा सकता है।
जी।
सर ये तो चीज़ें हो गई मछली पालन से संबंधित। हैचरी वाला काम जो है वो कब से आप शुरू किए?
हम हैचरी वाला काम शुरू किए लगभग दो हज़ार से।
2000 वर्षों से। उसमें भी इक्कीस बाईस वर्ष लगभग हो गए।
जी। जी, उसमें भी उसके पहले से मैं तालाब रखा था, लेकिन ये हैचरी वाला काम हमको बाईस बरस हो गया करते हुए।
जी जी। जी जी।
जी।
कौन कौन सा सर सीड यहाँ पे उपलब्ध हो जाता है?
हमारे यहाँ सीड रोहू, नैनी, कतला, सिल्वर, अथी ग्रास कार्प है, कॉमन कार्प है।
उसमें जो सीड्स वगैरह होता है उसमें ब्रूडर ब्रूडर की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जी, हर चीज़ बॉर्डर कम से कम दो साल का बॉर्डर होता है, उसके बाद ऊपर पीक होता है अंडा तैयार करने में। दो साल से तीन साल का बॉर्डर जब होता है तो हो जाता है किलो से लेकर दो किलो, चार किलो, पाँच किलो तक जब मछली साइज़ पकड़ लेता है तो उसमें अंडा होता है। उसी अंडा को हम लोग जैसे नर मादा को रखते हैं उसमें इंजेक्शन दे करके हम लोग शाम में रख देंगे, सुबह अंडा दे देती है।
जी जी।
उसके बाद अंडा को उसके जो जिसमें बच्चा तैयार होता है उस जार में रख देते हैं और दस बारह घंटे में वो बच्चा निकल जाती है अंडे से। और बहत्तर घंटे के बाद में हम लोग दे देते हैं ग्राहक को।
आप जो है पूरे प्राकृतिक तौर पे करते हैं।
जी, हम लोग प्राकृतिक तौर पर उसको ब्रीडिंग कराते हैं और तो बच्चा तैयार होता है वो।
जी सर, अगर मान लीजिए कि ब- ए, बहुत सारे ऐसे हमारे दर्शक हैं जो भारत के अलग अलग राज्यों से जुड़े हुए हैं, तो कहाँ-कहाँ आप ये उपलब्ध करा सकते हैं? जो सीड्स अगर अगर डिमांड हो तो कहाँ तक भेज सकते हैं?
जहाँ तक ग्राहक अगर हो के वहाँ तक जा सकता है। जी, भेज सकते हैं, ऑक्सीजन पैक करके चला जाएगा वो।
भेज सकते हैं। सर जैसे अब मान लीजिए कि ज़्यादा दूर जाना रहा सीड्स को, तो उसमें क्या होता है कि बच्चे छोटे बच सीड्स होते हैं तो उनको दिक्कत होगी ऑक्सीजन वगैरह की, तो उसके लिए क्या व्यवस्था है?
उसके लिए क्या करते हैं हम लोग, ऑक्सीजन डालते हैं। अगर दूर जाना है ना तो उसमें मात्रा कुछ कम रखते हैं हम लोग बच्चे का।
जी जी।
अलग हर पैक में अगर नज़दीक जाना है तो थोड़ा ज़्यादा भी चल जाता है, लेकिन दूर जाने के लिए कम कम बच्चा पैकिंग होता है ताकि वो ज़्यादा देर तक वो सर्वाइव करे, ज़्यादा देर तक वो सुरक्षित रहे।
जी। सर्वाइव करें, जी। लगभग सर ऐसे रेट तो हमेशा फ्लक्चुएट होते रहता है, ऊपर नीचे होते रहता है, लेकिन फिर भी एक औसत जो है हमारे दर्शकों को बता दीजिए क्या रेट वगैरह क्या रहता है?
रेट ऐसे है तो अब तो रेट है वो कच्चा सामान है, उस सामान के हिसाब से रेट रहता है।
हम्म
ऐसे हज़ार रुपये, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये सब अलग अलग रेट में बिकता है बच्चा।
जी।
सबसे सस्ता रोहू नैनी का बच्चा है, उसके बाद में है सिल्वर कार्प है, ग्रास कार्प है, कॉमन कार्प है, ये सब थोड़ा कम बेस करके बिकता है।
हम्म। सर बहुत सारे लोग जो हैं वो जो जानकार हैं, जो पहले से प- इस व्यवसाय में हैं, तो बहुत सारे लोग का डिमांड रहता है फिंगरलिंग, ईयरलिंग, लेकिन उपलब्ध नहीं हो पाता है, तो आपके पास फिंगरलिंग, ईयरलिंग वगैरह मिल जाएगा?
जी, मिल जाता है। फिंगरलिंग है वो लोग दो सौ से लेकर तीन सौ किलो तक ले हम लोग दे देते हैं।
जी, यही रेट रहता है।
जी, यही रेट रहता है।
फिंगरलिंग सब चीज़ का मिल जाएगा या कौन कौन सा का मिल गया?
सब सब मछली का फिंगरलिंग मिल जाता है। कॉमन का भी मिलेगा, ग्रास कार्प का मिलेगा, रेहू नैनी का भी मिल जाएगा, कतला का भी मिलेगा। हाँ, फिंगर साइज का सब मछली मिल जाएगा, लेकिन रेटवा थोड़ा सब मछली का पचास रुपया अलग अलग होता है।
अलग अलग थोड़ा सा होता है। एक लास्ट सवाल सर, जैसे अगर मछली की बात करें तो सबसे तेज ग्रोथ किसका होता है IMC में?
I S में कतला का ग्रोथ भी सबसे थोड़ा ज़्यादा है।
कतला का
कतला का ऐसे सिल्वर कार्प भी है, ग्रास कार्प है, कॉमन भी है, इससे अच्छा ग्रोथ करने वाला मछली है।
ग्रोथ अच्छा है।
रोहू नैनी है तो थोड़ा लेट ग्रोथ है, लेकिन रोहू नैनी का कीमत है जो छोटे साइज में मिल जाता है, जो ग्रास कार्प का और सिल्वर कार्प का रेट नहीं मिल पाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। बहुत बहुत धन्यवाद सर, समय देने के लिए और जानकारी देने के लिए।
जी, आपको भी धन्यवाद।
दोस्तों ये थे कमल किशोर सर, काफ़ी अच्छे से जानकारी आप सबको दिए हैं। लगभग सर के पास 25 वर्षों का मछली पालन में अनुभव है, तो आप समझ सकते हैं कि कितना इनके पास अनुभव है। फिर भी हो सकता है दोस्तों हमारे से कोई प्रश्न पूछने से रह गया हो या आपके अंदर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, उसका जवाब मैं दूंगा। स्क्रीन पे सर का नंबर दिया गया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा यहाँ का पता दिया गया है मोतिहारी का। अगर किसी तरह का आपको जानकारी चाहिए तो यहाँ आकर सर से मिल सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आशा है ये वीडियो आप सबको काफ़ी पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.